लिखते आए होंगे, लेकिन मैं फिर से आप लोगों को बताती हूँ कि संदर्भ कैसे लिखा जाता है। संदर्भ लिखेंगे, प्रस्तुत पद हमारी पाठ्य पुस्तक काव्यखंड के पद नामक शीर्षक से लिया गया है। इसके कवि सूरदास जी हैं, जो सूरसागर से सूरसागर द्वारा लिए गए हैं। पूरे पाठ का संदर्भ एक ही होता है, लेकिन प्रसंग अलग अलग होते हैं। अलग जिस पैराग्राफ को हमें पढ़ना होता है, उससे संबंधित बात उस प्रसंग में लिखी जाती है। तो हम पहला पद पढ़ेंगे, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिर लंगे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुन बोले, रंक चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणा में, बार बार बंदो ते पाई। प्रस्तुत पद जो मैंने आपके सामने पढ़ा, इसका प्रसंग होगा कि प्रस्तुत पद में सूरदास जी ने अपने आराध्य देव श्री कृष्ण के चरणों की वंदना की है और उनकी महिमा के बारे में बताया है कि उनकी महिमा से असंभव कार्य भी संभव हो जाता है। अर्थ, चरण कमल बंदो हरिराई। सूरदास जी कहते हैं कि मैं श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की बार बार वंदना करता हूँ, अर्थात शीश झुकाता हूँ। जाकी कृपा पंगु गिर, जिनकी कृपा से पंगु मिस लंगड़ा, गिरी माने पर्वत, लंगड़ा व्यक्ति पहाड़ को लांग सकने में समर्थ हो जाता है और जो अंधा होता है उसे सब कुछ दर्शाई में दिखाई देने लगता है। बहिरो सुने, और जो व्यक्ति बहरा होता है वो ईश्वर की कृपा से उसको सब कुछ सुनाई देने लगता है। गूंग पुन बोले, और गूंगा व्यक्ति दोबारा से बोलने लगता है। रंक चले सिर छत्र धराई, और गरीब भिखारी भी सिर पर मुकुट धारण करके राजा बन जाता है। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदो तई पाई। सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे करुणा।